हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel study with engineer Suhail मंजिल तक सफर में। दोस्तों उम्मीद करता हूं आप सभी लोग बहुत ही ज़्यादा अच्छे होंगे और आप सभी की UP POLICE RADIO OPERATOR की तैयारी बहुत ही शानदार तरीके से मेरे दोस्त चल रही होगी। तो आज बहुत ही इंपॉर्टेंट मैं वीडियो है आपके लिए और कुछ क्वेश्चंस हैं बच्चों के जिनके मैं जवाब देने वाला हूं। कुछ बच्चे पूछ रहे थे कि सर आरटीआई लगाकर आप पूछ लीजिए सर कि आपकी यूपी पुलिस हेड ऑपरेटर में Diploma चाहिए या फिर बीटेक चाहिए, उसकी मैं मैं बात करूंगा। तो सब कुछ दोस्तों आज हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। एग्जाम आपका कब तक हो सकता है वो देखेंगे, सिलेबस को हमें कैसे कंप्लीट करना है वो देखेंगे, फिजिक्स को कैसे पढ़ना है वो देखेंगे और बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो आज आपके लिए ये होने वाली है, बहुत ही मोटिवेशनल वीडियो आज आपके लिए होने वाली है। तो सबसे पहले यहीं से हम लोग स्टार्ट करते हैं कि UP police radio operator exam date आखिर क्या है। तो सबसे पहला पॉइंट मैंने आप लोगों के लिखा है कि एग्जाम डेट, ठीक है, आपका एग्जाम कब तक हो सकता है, सबसे पहला पॉइंट यही है। तो आप सभी को पता होगा कि चार मंथ का टाइम मांगा है किसने भाई, चार मंथ का टाइम दिया है कि आपके चार मंथ में कभी भी आपका रेडियो ऑपरेटर का एग्जाम हो सकता है। चार मंथ कौन कौन से थे आपके, सितंबर था, अक्टूबर था, नवंबर था और आपका दिसंबर था। इन चार मंथ में दोस्तों आपका ये एग्जाम करवाएंगे, ये बात इन्होंने कही है यूपी पुलिस आयोग ने, ठीक है। अब एग्जाम किस मंथ हो सकता है ये सबसे बड़ा सवाल है। तो जो आपका एग्जाम है रेडियो ऑपरेटर का वो इन दो मंथ में दोस्तों आपका एग्जाम होगा। या तो आपका एग्जाम अक्टूबर में हो जाएगा या तो आपका एग्जाम नवंबर में हो जाएगा। ये दो मंथ हैं दोस्तों जो आपका एग्जाम हो जाएगा। देखिए ऑफिशियली हम लोग बात कर रहे हैं, कोई हवाबाजी यहाँ पर नहीं कर रहे हैं, क्योंकि ऑफिशियली आपका जो दिया है वो चार मंथ दिया है कि आने वाले चार मंथ में जो है इसका एग्जाम करवा लिया जाएगा। और सबसे पहली अपॉर्चुनिटी किसे दी है इन्होंने, रेडियो ऑपरेटर को एग्जाम को ही दी है। उसके बाद ही दोस्तों ये लोग कांस्टेबल का कुछ ना कुछ करवाएंगे। तो सबसे पहले रेडियो ऑपरेटर की ही दोस्तों एग्जाम होगी, उसके बाद में कांस्टेबल, उसके बाद में यूपीएसआई वगैरह के एग्जाम कंडक्ट करवाए जाएंगे। तो चार मंथ दोस्तों इन्होंने कहे थे, अक्टूबर या नवंबर में दोस्तों इसका एग्जाम आपका करवा लिया जाएगा। तो आपको कोई डाउट नहीं रहना चाहिए। आप लोग एक बात मानकर चलें कि जितना भी समय आगे बढ़ रहा है ये समय आपको आपके सिलेक्शन की ओर लेकर जा रहा है, ये समय आपको आपके सिलेक्शन की ओर लेकर ही जा रहा है, क्योंकि जितना समय आपको मिला है किसी एग्जाम के लिए आपको इतना समय नहीं मिलेगा। और सबसे बड़ी बात, आपकी पोस्ट है हेड ऑपरेटर की, असिस्टेंट ऑपरेटर की। मेरे दोस्त दरोगा की ये वैकेंसी है, हेड ऑपरेटर असिस्टेंट ऑपरेटर की वैकेंसी है और आपकी वर्कशॉप की वैकेंसी है। तो ये सभी दोस्तों आपकी बहुत शानदार वैकेंसीज हैं।
तो आप लोग स्टडी करते रहिए, पढ़ाई करते रहिए, प्रैक्टिस सेट करते रहिए, अंत भला तो सब भला। अगर आपने यहाँ पर आकर आपकी कहानी गड़बड़ा गई यही सोच के कि एग्जाम होगा या नहीं होगा, तब दोस्तों आप सिलेक्शन से दूर हो जाएंगे। तो सिलेक्शन के लिए दोस्तों आप लोग पढ़ते रहें, मैं जो भी चीज़ बताता हूँ आपको वो आप चीज़ करते रहें। तो आपका प्रिपरेशन का प्लान क्या होना चाहिए, ठीक है, प्रिपरेशन का प्लान आपका क्या होना चाहिए, अभी मैं दोस्तों सिलेबस के साथ साथ इसका पूरा स्टडी बेहतरीन टाइम से समझा दूंगा। तो यहाँ पर दोस्तों बात है क्या क्या आपको ध्यान रखना है। देखिए इस प्रिपरेशन के लिए आप सबको पता है कि आपके चार सब्जेक्ट में दोस्तों ये आपका एग्जाम कंडक्ट करवाया जाएगा, ठीक है। चार सब्जेक्ट आपके हैं कौन कौन से, तो चार सब्जेक्ट हैं आपके, मैथ है, आपकी रीजनिंग है, आपकी Hindi है और आपकी जीके जीएस है। मैथ आपकी हंड्रेड नंबर की आएगी, ठीक है, ऐसे ही आपकी रीजनिंग भी कितने नंबर की आएगी, हंड्रेड नंबर की, आपकी Hindi भी कितने नंबर की है, हंड्रेड की है, और आपका जीके जीएस भी हंड्रेड का है। लेकिन इसमें जो रेशियो है ना, वो रेशियो कितने का है मेरे दोस्त, सिक्सटी रेशियो फोर्टी का दोस्तों ये रेशियो है। मतलब सिक्सटी नंबर में दोस्तों जो आपकी आएगी ना, वो आएगी मेरे दोस्त जीके, और ये फोर्टी नंबर में मेरे दोस्त जो आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे वो पूछे जाएंगे फिजिक्स के या फिर साइंस के, ठीक है, फिजिक्स या फिर साइंस, फिजिक्स या फिर साइंस के दोस्तों क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो ये इसका रेशियो है जीके जीएस का, जो सौ नंबर की आपकी आनी है। साठ में जीके आएगी जिसमें history, polity, geography, static, current affair, ठीक है, इकोनॉमिक्स, ये सब चीजें पूछी जाएंगी साठ नंबर में। बाकी चालीस नंबर में आपसे पूछी जाएगी साइंस, जैसे हेड ऑपरेटर में फिजिक्स, बाकी दो तीन चैप्टर केमिस्ट्री, असिस्टेंट ऑपरेटर में फिजिक्स, बाकी वर्कशॉप में केमिस्ट्री। तो इस प्रकार से दोस्तों ये हमारा डिवाइड हो गया है, ठीक है। और अच्छा, मैथ में दोस्तों क्या पूछा जाएगा, देखिए मैथ में जो सबसे ज्यादा रोल है वो आपका किसका है, अर्थमेटिक का है, ठीक है। तो अर्थमेटिक को आपको अच्छे से पढ़ना है, एडवांस का रोल दोस्तों नहीं है, अर्थमेटिक के साथ में आपको मेंसुरेशन पढ़ लेनी है, ठीक है, मेंसुरेशन। तो अर्थमेटिक में आप नंबर सिस्टम है, आपका टाइम एंड वर्क है, परसेंटेज है, प्रॉफिट लॉस है, ठीक है, एस आई सी आई है, ये सब जो चैप्टर आते हैं वो आपके अर्थमेटिक में आ जाएंगे। तो सौ नंबर का आपका ये पार्ट हो जाएगा। रीजनिंग का पार्ट दोस्तों आपका हो जाएगा हंड्रेड नंबर का। और Hindi में दोस्तों आपका वही सब व्याकरण वगैरह आती है Hindi आपकी, ठीक है, व्याकरण, विलोम शब्द, पर्यायवाची शब्द, एक शब्द, अनेकार्थी शब्द, ये सब क्या है आपके Hindi में है। तो Hindi दोस्तों आपको पूरी करनी पड़ेगी, मैथ और रीजनिंग भी दोस्तों आपको पूरी करनी पड़ेगी। और यहाँ पर दोस्तों आपको शायद एक चीज कंफर्म मैं बता दूं, आपको हर एक सेक्शन में यहाँ पर पचास परसेंट लाना अनिवार्य है।
हर एक सेक्शन में अगर आप किसी भी सेक्शन में 50 परसेंट नंबर नहीं ला पाए तब दोस्तों आप डिस्क्वालीफाई कर दिए जाओगे। तो 50 परसेंट लाना हर एक सेक्शन में आपका कंपलसरी है। अगर किसी भी सेक्शन में आप मैथ में भी अगर उनचास पॉइंट नाइन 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 पर भी रह गए ना, तब दोस्तों आप डिस्क्वालीफाई कर दिए जाओगे। तो हर एक सेक्शन में 50 परसेंट लाना अनिवार्य है, मतलब 50 नंबर लाना आपका अनिवार्य है, चाहे मैथ हो, चाहे रीजनिंग हो, चाहे Hindi हो, चाहे जीके जीएस हो। और ऐसे में जो बच्चे सबसे ज्यादा दोस्तों डिस्क्वालीफाई होंगे वो यहीं पर होंगे आपके कहाँ पर, जीके और जीएस में। तो सबसे बड़े जो बच्चे डिस्क्वालीफाई होंगे वो जीके और जीएस में ही बच्चा होगा, क्योंकि जीके में 60 क्वेश्चन और आपके जीके में 60 नंबर और आपके साइंस में कितने 40 नंबर। कुछ बच्चे जीके में भी 20 क्वेश्चन ही कर पाएंगे, 25 क्वेश्चन, 30 क्वेश्चन कर पाएंगे। कुछ बच्चे यहाँ पर फिजिक्स में दोस्तों फेल हो जाएंगे। तो फिजिक्स के लिए दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ आपको क्या करना है। तो फिजिक्स के लिए सबसे पहले मैं आपको दो बातें बताऊंगा, ठीक है। जो बात आपको अच्छी लगे उस बात को आप मेरी मान लेना। सबसे पहले तो फिजिक्स हमारे यूट्यूब चैनल पर है, ठीक है। सबसे पहली बात तो फिजिक्स हमारे यूट्यूब चैनल पर पड़ी है। अब्बास सर ने दोस्तों फिजिक्स कराई है, हेड ऑपरेटर का फिजिक्स का सिलेबस कंप्लीट है, ठीक है। तो जितने बच्चे भी देख रहे हैं वो सभी लोग यूट्यूब पर जाकर हमारे अब्बास सर की फिजिक्स की क्लास है, प्लेलिस्ट है पूरी, उसको जाकर देखें। और आपके चार पांच चैप्टर आपके किस में बचे हैं, असिस्टेंट ऑपरेटर की फिजिक्स में बचे हैं, ठीक है। ये भी कंप्लीट हो जाएंगे। अब्बास सर के घर पर खुशी हुई है, उन्हें बेटी हुई है, तो इस वजह से क्लासेस काफ़ी दिन से आपकी नहीं आ रही हैं। कुछ दिन से उनकी वाइफ की तबीयत खराब थी और फिर ऑपरेशन वगैरह हुआ है, उनकी बेटी हुई है, तो इस वजह से काफ़ी क्लास नहीं आ रही है। लेकिन मंडे से अब्बास सर की क्लास कंटिन्यू फिर से हो जाएंगी, ठीक है। तो आप लोग जाकर एक तो यूट्यूब पर देख सकते हैं। दूसरी बात, हमारा एप्लीकेशन है दोस्तों अपने, ठीक है। तो एप्लीकेशन का लिंक दोस्तों आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। तो एप्लीकेशन पर दोस्तों आपका इसका स्पेशल बैच मिल जाएगा, फिजिक्स स्पेशल, जो दोस्तों सिर्फ और सिर्फ आपको एक सौ पचास रुपए में बैच मिल जाएगा। इसमें आपको कंप्लीट दोस्तों सिलेबस मिलेगा हेड ऑपरेटर का, कंप्लीट हो चुका है, प्लस असिस्टेंट ऑपरेटर का, ठीक है। कुछ बच्चों की क्वेरी है, सर वर्कशॉप वालों के लिए आपने बैच नहीं निकाला, तो वर्कशॉप वालों की केमिस्ट्री आएगी बहुत अच्छे से, ठीक है। तो केमिस्ट्री के लिए एक बेहतरीन सा मैं टीचर देख रहा हूं, मैं नहीं चाहता आपके लिए किसी से भी लाके केमिस्ट्री पढ़वा दूं, तो एक बेहतरीन सा टीचर जैसे ही केमिस्ट्री का मिलता है आपके लिए रिकॉर्डेड बैच मैं प्रोवाइड करवा दूंगा और बहुत सस्ता मैं आपके लिए रखूंगा, मात्र सौ रुपए का रखूंगा आपका वर्कशॉप का बैच, ठीक है, ताकि हर बच्चा इस बैच को ले पाए। तो सभी लोग एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लें। हेड ऑपरेटर का बैच या फिर असिस्टेंट ऑपरेटर का बैच चाहिए तो आप लोग एक सौ रुपए में दोस्तों इस बैच को परचेस कर सकते हैं। जिन्हें यूट्यूब पर पढ़ना है वो यूट्यूब पर भी दोस्तों बैच आपके लिए पड़ा है, आप यूट्यूब पर भी जाकर दोस्तों बैच ले सकते हैं, ठीक है, फ्री ऑफ कॉस्ट देख सकते हैं। तो ये दो चीजें मैंने आपको बताई। फिजिक्स के लिए अगर आप चाहते हैं कि हम किताब से ही सर पढ़ना है हमें, तो किताब दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ, परीक्षा वाणी की किताब है एक फिजिक्स की, साइंस की क्लास है परीक्षा वाणी की, जिसमें फिजिक्स और केमिस्ट्री है। तो आप इस किताब को परचेस कर लें, परीक्षा वाणी की बुक है, कहीं भी आपके नियरेस्ट स्टोर पर जाकर ये बुक आपको अवेलेबल हो जाएगी। क्लियर मेरी बात? चलिए, कुछ बच्चे पूछ रहे थे कि सर, आ, उनके मैं बात पे आता हूं कि सर आप आरटीआई लगाकर पूछ लें कि इसमें Diploma सर मांगा गया था, ठीक है, Diploma, और बहुत से बच्चे ऐसे हैं बीटेक वाले हैं, उन्होंने भी ये फॉर्म फिल किया है। तो कुछ बच्चे हैं लगातार पूछ रहे हैं कि सर ये डाउट हमारा क्लियर कर दो कि सर Diploma वाले एलिजिबल हैं हेड ऑपरेटर के लिए या फिर बीटेक वाले, या फिर ये बोथ एलिजिबल है। तो ये क्वेश्चन था बहुत सारे बच्चों का। तो मैं आपको बता दूं कि इसके लिए मैं कोई भी हवा में बात नहीं कहूंगा। तो मैंने एक एडवोकेट हैं, एक वकील साहब हैं, उनसे मैंने बात करी है जो कचहरी में बैठते हैं। तो उनसे मैंने पूछा है कि आप अपने स्तर से आरटीआई लगाकर ये मालूम करें कि हेड ऑपरेटर वाले जो आपका एग्जाम है उसमें ये दोनों चीज़ें एलिजिबल हैं या फिर सिर्फ और सिर्फ Diploma एलिजिबल है। तो उन्होंने मुझसे कहा है कि मुझे थोड़ा समय दो, मैं आपको बिल्कुल सटीक जानकारी निकाल कर दूंगा। देखिए, मैं अगर किसी से पूछूं, मैं आपसे कहूं कि मैं वहां गया था, मैं मालूम करके आया था, मैंने आरटीआई लगाई थी, तो वो सब बातें दोस्तों अलग होती हैं। लेकिन एक डिपार्टमेंट का आदमी, एक बेहतरीन सा वकील, मुझे किसी अच्छे बंदे से मैंने राय ली थी, उसने मुझे यही बताया था कि वकील से आप मिलें, उससे मिलने के बाद उसके ज़रिए से आप आरटीआई लगवाएंगे तो ज़्यादा बेनिफिट और ज़्यादा ऑथेंटिक न्यूज़ आपको मिलेगी। तो मैंने इसलिए दोस्तों थोड़ा रुका हूँ, आप थोड़ा सा सब्र कर लीजिए, आपने फॉर्म फिल कर ही दिया है, अब कोई फॉर्म थोड़ी निकल रहे हैं जो आप अभी आपकी डेट निकल जाएगी, अब तो आपका एग्जाम ही होना है। तो बस थोड़ा सा समय दें, मैं आपको बिल्कुल ऑथेंटिक न्यूज़ प्रोवाइड करवाऊंगा। जैसे जैसे वकील साहब कह रहे हैं मैं अभी कर रहा हूँ, बाकी एकदम सटीक सटीक जानकारी आपको मैं प्रोवाइड करवा ही दूंगा, ठीक है। सब्जेक्ट वाइज STRATEGY मैंने आपको बता दी कि आपको कौन कौन से टॉपिक पढ़ने हैं। बेस्ट बुक दोस्तों आप मैंने बता दी कि परीक्षा वाणी की आप बुक ले सकते हैं, ठीक है, साइंस के लिए परीक्षा वाणी की बुक, साइंस के लिए परीक्षा वाणी की बुक आप परचेस कर सकते हैं। प्रैक्टिस सेट आप ले सकते हैं। प्रैक्टिस सेट अगर मैं आपको बताता हूं तो या तो आप ले लें चक्षु पब्लिकेशन का, ठीक है, चक्षु पब्लिकेशन भी एक है, चक्षु का ले लें, या फिर आप यूथ कंपटीशन का ले लें। इन दोनों के दोस्तों आप प्रैक्टिस सेट ले सकते हैं। बस आपको रिवीजन जरूर करना है, जितना कंटेंट आपने पढ़ा है उस कंटेंट का आप रिवीजन करेंगे तभी दोस्तों वो चीज़ आपको याद रहेगी, अन्यथा चीज़ें गोल हो जाएंगी, कुछ समझ में नहीं आएगा। कितना समय आपके पास बचा है, अक्टूबर सही है, सितंबर चल रही है, आप मानकर चलिए कि 20 और अक्टूबर में दोस्तों कभी भी 20 के बाद ही एग्जाम आपका हो सकता है। तो आप मानकर चलिए 40 से 45 दिन मिनिमम मानकर चलिए, कम से कम इतने दिन आपको मिलेंगे, ठीक है। बाकी आपका जो है अक्टूबर में लास्ट में भी हो सकता है और नवंबर में भी एग्जाम हो सकता है, क्योंकि उन्होंने खुद कहा है कि हम आने वाले चार मंथ में एग्जाम कंडक्ट करा लेंगे और सबसे पहला एग्जाम हम रेडियो ऑपरेटर का ही कंडक्ट कराएंगे। इन्हें कांस्टेबल की वैकेंसी निकालनी है तो आपका रेडियो ऑपरेटर एग्जाम इन्हें पहले करवाना ही पड़ेगा। और एकदम से आपकी दोस्तों एग्जाम डेट आ जाएगी, ये मत सोचना एक महीने पहले बताएंगे आपको कि हम इस तारीख से एग्जाम डेट निकालने वाले हैं, नहीं, एकदम दोस्तों एग्जाम डेट देख रहे हैं आप, लगातार टेंडर निकल कर आ रहे हैं। यूपीएसआई का भी टेंडर आया है, मैंने कल वीडियो भी बनाई थी, जिसने वीडियो नहीं हो देखी हो जाकर देखे, तो आपको पता है कि लगातार टेंडर वगैरह भी निकल रहे हैं। तो ऐसे ही आपकी एकदम से एग्जाम डेट निकल जाएगी और 35 से 40 दिन आपको मिलेंगे एग्जाम के लिए। फिर आप दोस्तों क्या पढ़ेंगे, पन्ने पलटते रह जाएंगे। तो अभी आप जितनी अच्छी तैयारी कर पा रहे हैं कर लें, सिलेक्शन आपका हो जाएगा, ठीक है। तो ये दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो थी जो आप तक मैंने पहुंचाई है। और जो भी बच्चे UP POLICE CONSTABLE में अप्लाई करेंगे उन सब के लिए दोस्तों चक्षु पब्लिकेशन प्रकाशन की तरफ से ये दो, दो बुक आपकी निकल कर आती हैं। सबसे पहले दोस्तों ये आपकी चक्षु पब्लिकेशन कांस्टेबल की स्टडी गाइड है, जिसमें आपको सभी सब्जेक्ट मिलेंगे, सामान्य ज्ञान, Hindi, मैथ, रीजनिंग और कुछ उत्तर प्रदेश पुलिस में जो स्पेशल जानकारी होती है वो भी आपको मिलेगी। पांच सॉल्व पेपर मिलेंगे, तीन हजार प्लस बहुविकल्पीय प्रश्न आपको इसमें देखने को मिलेंगे। और इसके साथ साथ में दोस्तों एक बुक इनकी और आती है जो का है, जो है आपका मॉक टेस्ट के लिए या फिर आपकी प्रैक्टिस सेट के लिए। इसमें दोस्तों आपको आठ सॉल्व पेपर मिलेंगे, पच्चीस सौ प्लस बहुविकल्पीय प्रश्न, दस प्रैक्टिस सेट आपको इसमें देखने को मिलेंगे। इन दोनों बुक के दोस्तों लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए हैं, वहां से जाकर दोस्तों आप इन दोनों बुक को बाय कर सकते हैं UP POLICE CONSTABLE वाले बच्चे, ठीक है। तो चलिए दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आप सभी लोगों को बहुत पसंद आई होगी, और वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दें। और मैंने आपको बताया था कि ये वाला देखिए फिजिक्स का बैच है आपका, अब्बास सर, ये आपके अब्बास सर हैं और बहुत अच्छी तरीके से उन्होंने हेड ऑपरेटर का बैच कंप्लीट करा दिया है। आप इस बैच को जाके परचेस कर सकते हैं, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है एप्लीकेशन का। एप्लीकेशन पर जाकर आपको ये बैच दिख जाएगा, आप इस बैच में जाके इनरोल कर सकते हैं और अपना कंटेंट पढ़ सकते हैं। लगभग बत्तीस क्लास दोस्तों इसमें हेड ऑपरेटर की पड़ी है, आप इन क्लास को देखकर अपना साइंस का, फिजिक्स का सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं हम लोग कल नेक्स्ट वीडियो में। अपना ख्याल रखिएगा, मस्त रहिएगा, पढ़ते रहिएगा, किसी बहकावे में मत आना, मोटिवेशन के साथ पढ़ते रहें, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।